फिल्म की शुरुआत में बहुत सारे रोशनी के गोले दिखाए जाते हैं जो कि धरती की तरफ बढ़ रहे होते हैं। ये एलियन थे। और फिर एक एरोप्लेन के अंदर दो फ्रेंड्स ट्रेवल कर रहे होते हैं जिनका नाम शॉन और बैन होता है। एयर होस्टेस शॉन को उसका मोबाइल बंद करने को कहती है और फिर तभी उनकी प्लेन की लाइट चली जाती है। ऐसा एलियंस की वजह से हो रहा था और वो प्लेन रशिया में लैंड करता है। शॉन और बैन सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स थे। उन्होंने एक ऐप बनाई थी जो कि लोगों को आसपास के रेस्टोरेंट और क्लब के बारे में जानकारी देती है। वो यहाँ पे अपना ऐप एक कंपनी को दिखाने आए थे ताकि वो कंपनी उनके ऐप को खरीद ले। उन्हें कंपनी की मीटिंग में जाना था, लेकिन शॉन का कोट फट चुका था तो वो एक ब्लैक मार्कर से अपने कोट को सही करता है। शॉन और बेन उस कंपनी में जाके देखते हैं कि कंपनी के मालिक ने उनकी ऐप का आइडिया चुरा लिया। शॉन कहता है उन्हें वो ऐप बनाने में चार साल का समय लगा, वो इस तरह से नहीं चुरा सकता। तो कंपनी का मालिक सिक्योरिटी वालों को बुला के उन दोनों को बाहर निकलवा देता है। और अब दो लड़कियों को दिखाते हैं, नेटली और उसकी फ्रेंड शॉन की बनाई ऐप को यूज करके एक क्लब के अंदर जाती है। नेटली अपनी फ्रेंड को शॉन की फोटो दिखाती है जिसने वो ऐप बनाई थी और उससे कहती है कि शॉन बहुत अट्रैक्टिव है। और फिर आसमान में चिड़ियाओं को उड़ते हुए दिखाते हैं जिसका मतलब एलियन धरती के नजदीक है। शॉन और बेन एक क्लब के अंदर ड्रिंक कर रहे थे, तभी वो उस कंपनी के बॉस को देखते हैं जिसने उनकी ऐप को चुराया था। वो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ यहाँ पे था। कंपनी का बॉस शॉन और बेन को टीज करने लगता है कि वो बिजनेस के बारे में कुछ भी नहीं जानते। तभी शॉन नेटली से मिलता है। नेटली उन्हें पहचान जाती है कि ये वो दोनों लड़के हैं जिन्होंने ये ऐप बनाई थी। उसी ऐप ने उन्हें इस क्लब के बारे में बताया था। वो चारों ड्रिंक कर रहे थे, तभी नेटली की फ्रेंड उनका फोटो लेती है तो उस क्लब की लाइट चली जाती है। क्लब के लोग बाहर जाके देखते हैं कि आसमान में अजीब सी लाइट है जो कि असल में एलियन थे। एलियन लाखों की संख्या में थे और फिर उनमें से एक एलियन नीचे उतर के वहाँ पे गायब हो जाता है। एक पुलिस वाला अपने डंडे से उस एलियन को छूने की कोशिश करता है और वो एक ही झटके में धूल के अंदर बदल जाता है। सारे लोग डर के भागने लगते हैं। बाकी एलियंस भी नीचे उतरते हैं। एलियंस के नजदीक आते ही कार की हेडलाइट्स अपने आप ग्लो करने लगती है। एलियन लोगों को मारने के लिए अपनी बॉडी में से करंट छोड़ते हैं जो उन्हें धूल में बदल देती है। वो सभी लोग जान बचाने के लिए क्लब के अंदर जाते हैं। शॉन उस बिल्डिंग का दरवाजा बंद कर देता है, लेकिन एलियन दरवाजे को तोड़ के अंदर घुस आता है। यहाँ फ्लोर पे पानी बिखरा होता है। एलियन जैसे ही पानी के ऊपर जाता है, हर एक जगह करंट फैलने लगता है और एक आदमी की डेथ हो जाती है। कंपनी का बॉस जो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ था वो पीछे के दरवाजे से भागने की कोशिश करता है, लेकिन वहाँ पे एलियन पहले से थे। कंपनी का बॉस जल्दी करते हुए क्लब का गेट बंद कर देता है और उसकी गर्लफ्रेंड बाहर की तरफ फंस जाती है। एलियन उसे मार देता है। शॉन को एक बेसमेंट मिलता है। उन्हें बाहर के लोगों की आवाज आने लगती है जिन पे एलियन हमला कर रहे थे। यहाँ पे शॉन, बेन, नेटली और उसकी फ्रेंड और कंपनी का बॉस होता है। वो लोग एलियन के जाने का वेट करने लगते हैं। वो लोग चार दिनों तक बेसमेंट के अंदर बंद रहते हैं और can food खा के काम चलाते हैं, लेकिन उनका खाना और पानी भी खत्म होने लगता है और वो बेसमेंट से निकलने का फैसला करते हैं। कंपनी का बॉस जिसने शॉन वाली ऐप को चुराया था बोलता है कि उसके हिसाब से केवल 27 घंटे बीते हैं।
वो लोग देखते हैं कि क्लब के अंदर सारे लोग धूल के अंदर बदल चुके हैं। शॉन सबसे कहता है कि वो अपने बैग के अंदर जितना हो सके उतना खाना और पानी रख लें। उन्हें मदद मांगने के लिए यूएस एम्बेसी की तरफ जाना होगा। शॉन अपने पास एक मैप को रख लेता है जो उन्हें डायरेक्शन बताएगा। बाहर जाने पे वो लोग देखते हैं कि शहर में एक जना नहीं होता। तभी उन्हें एक बूढ़ी औरत दिखती है। शॉन उससे एम्बेसी पहुंचने का रास्ता पूछता है। औरत कहती है कि उन्हें एक ब्रिज को पार करना होगा। शॉन और बाकी सब उस ब्रिज पे जाते हैं, लेकिन वो टूटा हुआ होता है। उस ब्रिज को एक शिप ने तोड़ दिया था। तभी उन्हें एक पुलिस की गाड़ी मिलती है। शॉन कहता है कि पुलिस वालों के पास जरूर से पूरे शहर का मैप होगा, वो उस मैप के जरिए इजीली एम्बेसी पहुंच जाएंगे। शॉन और बेन पुलिस कार के नजदीक जाके उसकी डिक्की खोलते हैं। अंदर उन्हें टॉर्च और मैप मिलता है। तभी उन्हें एक कुत्ता दिखता है जो कि एक इनविजिबल चीज पे भौंक रहा था। ये चीज उस कुत्ते को धूल में बदल देती है। एलियन शॉन को देख लेता है और वो पुलिस कार की तरफ जाता है। शॉन और बेन गाड़ी के नीचे छुपे होते हैं। एलियन गाड़ी के ऊपर से निकलता है। गाड़ी के अंदर लगे हॉर्न अपने आप बजने लगते हैं और उसकी हेडलाइट चालू हो जाती है। एलियंस के अंदर से करंट निकलता है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा था। एलियन के जाने के बाद शॉन नेटली से मिलता है। वो लोग एक मॉल में थे। तभी उन्हें मॉल के अंदर एक प्लेन दिखता है जो कि यहाँ पे क्रैश हो गया था। कंपनी के बॉस को डर लगता है और वो कहता है कि हो सकता है एलियन ने सारी दुनिया के इंसानों को खत्म कर दिया हो। शॉन उसे समझाता है कि वो एलियन से बच सकते हैं। एलियन करंट छोड़ते हैं और वो लाइट बल्ब के जरिए एलियन का पता लगा लेंगे। एलियन अगर नजदीक होंगे तो लाइट बल्ब ग्लो करने लगेंगे। नेटली कहती है कि दिन का समय ज्यादा खतरनाक है, उन्हें रात को बाहर निकलना चाहिए क्योंकि वो दिन के समय लाइट बल्ब को ग्लो होते हुए नहीं देख सकते। वो मॉल के अंदर रुक के रात होने का इंतजार करते हैं। बेन वो पुलिस कार से मिले मैप को देख के कहता है कि वो एम्बेसी यहाँ से एक किलोमीटर की दूरी पे है। शॉन और नेटली मॉल से उनके लिए कपड़े चुरा रहे होते हैं। शॉन नेटली को कपड़े चेंज करते हुए देखता है। तभी मॉल के लाइट बल्ब जलने लगते हैं। यहाँ पे एलियन थे। एक एलियन नेटली के पीछे होता है। शॉन नेटली को बचाते हुए एक कांच के पीछे छुप जाता है। एलियन कांच के बगल से निकलता है, लेकिन वो उन्हें देख नहीं पाता। शॉन कहता है एलियंस इंसान के अंदर के करंट को देखते हैं और उस कांच ने करंट को छुपा दिया था। शॉन और बाकी सब यूएस एम्बेसी पहुंचते हैं। यहाँ पे बिल्डिंग की खिड़कियों के कांच टूटे हुए होते हैं। अंदर जाने पे शॉन कहता है उन्हें बिल्डिंग के ऊपर जाना चाहिए ताकि वो देख सके कि बाहर के हालत कैसे हैं। कंपनी का बॉस कहता है कि वो यहीं नीचे रुक के एलियंस पे नजर रखेगा। वो लोग ऊपर जाते हैं तो नेटली को एक नोटबुक मिलती है जिसमें लिखा होता है कि एलियंस ने पूरी दुनिया पे हमला किया था और उनकी वजह से सारे इलेक्ट्रिक चीजें बंद हो गए। तभी उन्हें एक रेडियो दिखता है जो कि पिंजरे के अंदर था। रेडियो के अंदर से एक आवाज आती है जो कि रशियन भाषा में थी। ये एक तरह का मैसेज था। शॉन कहता है कि उनके साथ जो कंपनी का बॉस था वो ये भाषा जानता है। तभी उन लोगों को बिल्डिंग के नीचे से गोली चलने की आवाज आती है। शॉन पाता है कि वो कंपनी का बॉस बिल्डिंग से बाहर है। शॉन और बेन कंपनी के बॉस को रोकने जाते हैं कि उसकी गोलियों की आवाज को सुन के एलियन आ सकते हैं। तभी नेटली देखती है कि एक गाड़ी की हेडलाइट ग्लो कर रही है क्योंकि वहाँ पे एलियन थे। नेटली की फ्रेंड वो रेडियो रख लेती है और वो नीचे शॉन को वार्निंग देने जाते हैं। शॉन और बेन कंपनी के बॉस से मिलते हैं, तभी वहाँ पे एलियन आ जाते हैं। कंपनी का बॉस उन एलियंस पे गोली चलाता है और वो शॉन और बेन को वहाँ से भागने को कहता है कि वो उन एलियंस को रोके रखेगा। एलियंस हमला करते हैं और उस कंपनी के बॉस को धूल में बदल देते हैं। तभी शॉन को एक बिल्डिंग से लाइट जलती हुई दिखती है। वहाँ पे एक आदमी जिंदा था। शॉन कहता है हो सकता है वो रेडियो के अंदर मैसेज को समझ पाए। वो सभी उस बिल्डिंग में जाते हैं। यहाँ पे उन्हें एक लड़की मिलती है जिसका नाम वीका होता है। उसके पेरेंट्स की एलियन हमले में डेथ हो चुकी थी। वो यहाँ पे सरगे नाम के आदमी के साथ रहती है। सरगे कहता है कि वो एलियंस के बारे में बहुत कुछ जानता है। वो एलियन करंट से बने हैं। उसने अपने घर को एक मेटल के पिंजरे में कवर कर रखा है जिससे एलियन उन्हें देख नहीं पाते। सरगे उनके अपार्टमेंट का दरवाजा लॉक कर देता है। शॉन वीका को वो रेडियो मैसेज सुनाता है। वीका उसे ट्रांसलेट करते हुए कहती है कि ये मैसेज रशिया की नेवी से है। उनकी एक सबमरीन नदी के अंदर है। वहाँ पे और भी बहुत सारे लोग जिंदा है और वो कल सुबह छह घंटे में निकल जाएगी। वीका नेटली और उसकी फ्रेंड को लेके अपार्टमेंट से बाहर जाती है ताकि वो खाना इकट्ठा कर सके। नेटली अपनी फ्रेंड को गेट लॉक करने को कहती है तो वो उसे केवल अटका देती है। सर्गेब शॉन और बेन को अपनी बनाई एक बंदूक दिखाता है जो कि एक तरह का इलेक्ट्रिक करंट छोड़ती है। सर्गे कहता है कि वो इस बंदूक के जरिए एलियन को मार सकते हैं, लेकिन ये बंदूक एक बैटरी पे चलती है। नेटली और वीका एक अपार्टमेंट से खाना इकट्ठा कर रहे होते हैं, तभी एक एलियन उन्हें देख लेता है। एलियन जब उनकी तरफ आता है तो वहाँ के आसपास की लाइट जलने लगती है। वीका कहती है कि वो छुपने की जगह जानती है, लेकिन नेटली की फ्रेंड जल्दी करते हुए सरगे वाले अपार्टमेंट की तरफ भागती है। नेटली और उसकी फ्रेंड जब अपार्टमेंट में आते हैं तो उसका गेट खुला होता है। जैसे कि गेट लॉक नहीं किया था तो एलियन अंदर घुस जाता है। नेटली और उसकी फ्रेंड एक कांच की टेबल के पीछे छुप जाते हैं जिससे एलियन उन्हें देख नहीं पाता। तभी सरगे अपनी बंदूक को टेस्ट करने के लिए एलियन पे फायर कर देता है, लेकिन बंदूक के अंदर बैटरी डाउन हो जाती है और वो काम नहीं करती, जिससे एलियन सरगे को खत्म कर देता है। शॉन नेटली को खिड़की से होते हुए बाहर भागने को कहता है। नेटली भागती है लेकिन उसकी फ्रेंड डर के मारे वहीं टेबल के पीछे छुपी रह जाती है। नेटली की फ्रेंड को मौका मिलते ही वो भागने की कोशिश करती है, लेकिन एलियन उसकी टांग को पकड़ लेता है। एलियन के छूते ही नेटली की फ्रेंड धूल में बदल जाती है। तभी वहाँ शॉन आता है और नेटली को खिड़की से रेस्क्यू करता है। वो लोग बिल्डिंग के नीचे विका से मिलते हैं। बैन वो सरगे की बनाई बंदूक को रख लेता है जो उनके बाद में काम में आएगी। एलियन उनके पीछे होते हैं। तभी उन्हें चार आदमी मिलते हैं जो कि रशिया की आर्मी से थे। उनमें से एक घोड़े पे बैठा हुआ था जो कि उनका लीडर था। इसका नाम कैप्टन मेव होता है। कैप्टन मेव और उसके आदमियों के पास बहुत सारी बंदूकें और रॉकेट लॉन्चर थे। तभी वहाँ एलियन आता है तो कैप्टन मेव और उसके साथी एलियन पे हमला चालू करते हैं।
वो एलियन को आग लगा देते हैं और फिर उस पर रॉकेट लॉन्चर से हमला करते हैं। इसकी वजह से एलियन की बॉडी में एक ब्लास्ट होता है और उसकी बॉडी का एक हिस्सा नीचे गिर जाता है। कैप्टन मेव और उसके साथियों ने मेटल की चेन्स पहनी होती है ताकि एलियन उन्हें देख नहीं पाए। कैप्टन मेव कहता है कि जो टुकड़ा गिरा वो एलियन की शील्ड का है। एलियन के पास शील्ड है जो कि उन्हें हमलों से बचाती है और इसी शील्ड की वजह से वो दिखाई नहीं देते। इन एलियंस को मारने के लिए उनकी शील्ड को खत्म करना पड़ता है। कैप्टन मेव शॉन और बाकियों को उनके बेस ले जाता है। शॉन उन्हें सबमरीन के बारे में बताता है कि वो उन्हें रेस्क्यू कर लेगी। शॉन कैप्टन मेव से मदद मांगता है कि वो उन्हें सबमरीन तक ले जाए और बदले में शॉन उसे अपनी बंदूक देगा जो एलियन को मार सकती थी। कैप्टन मेव कहता है कि वो मेट्रो के टनल के जरिए कुछ ही घंटों में वहाँ पे होंगे। वो लोग मेट्रो स्टेशन में जाते हैं, तभी वहाँ पे एलियन हमला करते हैं। कैप्टन मेव का एक साथी जमीन पे बहुत सारे लाइट बल्ब्स को फेंक देता है जो कि ग्लो करने लगते हैं, जिसका मतलब वहाँ पे एलियन था। कैप्टन मेव उन्हें पटरियों से होते हुए भागने को कहता है, लेकिन वीका एक पिलर के पीछे फंस जाती है और उसके सामने एलियन होता है। बैन वीका को बचाने के लिए वहाँ पे जाता है। वीका की जान बच जाती है, लेकिन वो एलियन बैन की टांग को पकड़ लेता है। एलियन बैन को अपनी तरफ खींच के उसे खत्म कर देता है। अब वो सभी वहाँ टनल से बाहर निकल के एक नदी के पास पहुँचते हैं। यहाँ पे उन्हें एक बोट मिलती है। बोट का इंजन बंद था, लेकिन हवा के जरिए बोट उन्हें नदी के दूसरी तरफ ले जाती है। उन्हें नेवी की सबमरीन दिखती है। उनकी बोट सबमरीन के बहुत करीब थी और तभी उन्हें आसमान में एक अजीब सी रोशनी दिखती है। ये रोशनी जमीन से होती हुई आसमान की तरफ जाती है। कैप्टन मेव कहता है ये रोशनी एलियन की वजह से है। एलियन धरती से कीमती धातु लेने आए थे, जैसे कि आयरन और कॉपर। शॉन देखता है कि वो एलियन बिल्डिंग को डिस्ट्रॉय कर रहे होते हैं और उसमें से एक बिल्डिंग उनकी नाव पे गिर जाती है। नाव पलट के पानी के अंदर डूब जाती है। शॉन और बाकी सभी लोग पानी में होते हैं। तभी वहाँ सबमरीन वाले लोग आके शॉन और बाकियों को बचाते हैं। शॉन देखता है यहाँ पे नेटली नहीं है। सबमरीन वाले लोग कहते हैं कि उन्होंने नेटली को नदी के दूसरी तरफ देखा था। तभी शॉन को आसमान में एक रोशनी दिखती है। ये फ्लेयर गन से निकली हुई रोशनी थी। शॉन कहता है कि ये नेटली ने की होगी और वो नेटली को रेस्क्यू करने जाएगा। कैप्टन मेव कहता है कि वहाँ पे बहुत सारे एलियन होंगे, उन्हें नेटली को बचाने के लिए एक प्लान बनाना होगा। वो लोग एलियन को मारने वाली एक और गन बना लेते हैं। ये गन कैप्टन मेव रख लेता है। सबमरीन वाले लोग उनकी गन के लिए बहुत सारी बैटरी देते हैं। कैप्टन मेव कहता है कि वो इस गन की मदद से एलियन की शील्ड को खत्म कर देंगे। वो शील्ड की मदद से एलियन अदृश्य हो सकते थे और अब वो लोग नेटली को ढूंढने के लिए जाते हैं। वो लोग एक पुराने रेलवे स्टेशन पे होते हैं। शॉन को नेटली का बैग मिलता है। वो लोग जमीन पे हर एक जगह सेल फोन को फेंकने लगते हैं। अगर वहाँ पे एलियन होगा तो फोन अपने आप चालू हो जाएंगे। तभी वहाँ एक एलियन आता है और एक सेल फोन की रिंगटोन बजने लगती है। शॉन उस एलियन पे गन चलाने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी गन काम नहीं करती और शॉन का पांव स्लिप हो जाता है। शॉन अपनी गन को ठीक करने लगता है, जिससे उसकी गन चालू हो जाती है। शॉन के फायर करने पे एलियन की शील्ड काम करना बंद कर देती है और वो विजिबल हो जाते हैं। कैप्टन मेव और उसके साथी एलियन पे गोली चलाने लगते हैं, जिससे एलियन ब्लास्ट हो जाता है। एलियन को मरता हुआ देख के शॉन एक्साइटमेंट में चिल्लाता है। नेटली एक बस के अंदर थी, वो शॉन के चिल्लाने की आवाज़ सुन के मदद के लिए आवाज़ लगाती है। शॉन और बाकी लोग नेटली को बचाने के लिए जा रहे होते हैं, तभी उन्हें बहुत सारे सेलफोन की रिंगटोन सुनाई देती है, जिसका मतलब यहाँ पे बहुत सारे एलियन हैं। कैप्टन मेव कहता है कि उनके पास एलियन को मारने के लिए इतनी सारी गोलियां नहीं है। शॉन एक प्लान बताता है कि वहाँ पे एक पानी का टैंकर है, वो जमीन पे हर एक जगह पानी को फैला देंगे और जैसे ही एलियन पानी पे आएंगे वो अपनी बंदूक से करंट छोड़ के उन सभी एलियंस को एक साथ खत्म कर देंगे। शॉन नेटली को बचाने के लिए बस की तरफ जाता है। कैप्टन मेव और उसके साथी उनके सामने तीन एलियंस को देखते हैं, लेकिन वो एलियन वहाँ बिखरे हुए पानी को देख के रुक जाते हैं। तभी वहाँ वीका आती है जो उन सभी का पीछा कर रही थी। वो वाइन्स की बोतल को फेंक के एलियन के पीछे आग लगाने लगती है ताकि वो पानी पे जाने को मजबूर हो जाए। एलियन जैसे ही पानी की तरफ बढ़ते हैं, कैप्टन मेव अपनी गन से करंट छोड़ता है। ये करंट उन तीन एलियंस को एक साथ लगता है, जिससे उनकी शील्ड खत्म हो जाती है। कैप्टन मेव के साथ ही बंदूकों से हमला करते हैं और उन एलियंस को खत्म कर देते हैं। शॉन बस के अंदर जाके नेटली से मिलता है, तभी वहाँ एक एलियन बस के अंदर घुस जाता है। एलियन की बॉडी से जो करंट निकल रहा था उससे बस अपने आप चालू हो जाती है। शॉन उस एलियन पे गन से फायर करता है, लेकिन कुछ देर बाद उसकी गन की बैटरी डाउन हो जाती है। शॉन नेटली से बस को रोकने के लिए कहता है। एलियन की शील्ड खत्म हो चुकी थी तो शॉन उसके पास रखे एक एलियन के टुकड़े को फेंकता है, जिससे एलियन ब्लास्ट हो जाता है। ये टुकड़ा एलियन की शील्ड का था जो उसे पहले मिला था। एलियन के ब्लास्ट होते ही वो बस अपने आप रुक जाती है। शॉन और नेटली बाहर आके कैप्टन मेव से मिलते हैं। शॉन और नेटली उस सबमरीन पे जाते हैं। शॉन कैप्टन मेव को अपने साथ चलने को कहता है, लेकिन कैप्टन मेव जवाब देता है कि वो वहीं रुक के बाकी बचे एलियन को खत्म करेगा। सबमरीन के लोग नेटली के फोन को रिपेयर कर देते हैं। नेटली को अपने मॉम का मैसेज मिलता है कि वो अभी तक जिंदा है और फिर फिल्म के लास्ट में दिखाते हैं कि शॉन और नेटली रेडियो के जरिए बाकी लोगों को भी बताते हैं कि उन एलियंस को कैसे मारें।